Hello dear students, हमारे Rajasthan gk history 2nd grade की Rajasthan की history लगभग कंप्लीट होने वाली है। इसके बाद दो topic और हैं, जालोर के साथ दिल्ली सुल्तानों के संबंध और Rajasthan के स्वतंत्रता सेनानी और स्वतंत्रता व आधुनिक काल में महिलाओं की भूमिका। उसके बाद हमारी Rajasthan की history कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद हमारा Rajasthan का culture स्टार्ट होगा। तो आज हमारा topic है दिल्ली सुल्तानों के साथ संबंध, जाल रणथम्भौर वंश, रणथम्भौर वंश और उसके दिल्ली सुल्तानों के साथ संबंध। तो पहले हमने अजमेर के चौहान वंश पढ़ा था, उसमें पृथ्वीराज तृतीय को मोहम्मद गोरी ने हराया था तराइन के द्वितीय युद्ध में। फिर गोरी ने पृथ्वीराज तृतीय के पुत्र गोविंद राज को रण वो अजमेर का शासक बनाया था, लेकिन पृथ्वीराज तृतीय का जो एक भाई था हर राय, उसने गोविंद राज को वहां से हटाया और वहां का शासक बना। तब गोविंद राज वहां से कहाँ चला गया था? रणथम्भौर चला गया था और रणथम्भौर में चौहान वंश की स्थापना की। किसने की? गोविंद राज ने। तो आज हम पढ़ेंगे रणथम्भौर वंश और उसके दिल्ली सुल्तानों के साथ संबंध। तो तराइन के दूसरे युद्ध के बाद पृथ्वीराज तृतीय के पुत्र गोविंद राज ने रणथम्भौर में चौहान वंश की स्थापना की। कौन से युद्ध के बाद? तराइन के दूसरे युद्ध के बाद पृथ्वीराज तृतीय के पुत्र गोविंद राज ने रणथम्भौर में चौहान वंश की स्थापना की। रणथम्भौर में चौहान वंश का संस्थापक गोविंद राज बना। गोविंद राज के उत्तराधिकारी वल्हण को, गोविंद राज के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन था? वल्हण। गोविंद राज के उत्तराधिकारी वल्हण को दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश ने हराकर रणथम्भौर पर अधिकार कर लिया। रणथम्भौर में चौहान वंश की स्थापना की गोविंद राज ने। गोविंद राज के बाद वल्हण रणथम्भौर का शासक बना, लेकिन वल्हण को दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश ने हराकर रणथम्भौर पर अधिकार कर लिया। उसके बाद चौहान शासक वीर नारायण का इल्तुतमिश की सेना से संघर्ष हुआ, जिसमें इल्तुत वीर नारायण विजयी रहा, परंतु इल्तुतमिश ने षड्यंत्र से उसकी हत्या करवा दी। चौहान शासक वीर नारायण का इल्तुतमिश की सेना से संघर्ष हुआ, जिसमें वीर नारायण विजयी तो रहा, लेकिन इल्तुतमिश ने षड्यंत्र रचकर उसकी हत्या करवा दी। फिर वीर नारायण के बाद वाग्भट शासक बना। वीर नारायण के बाद कौन बना? वाग्भट शासक बना। इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद वाग्भट ने रणथम्भौर पर पुनः अधिकार कर लिया। तो सबसे पहले रणथम्भौर में चौहान वंश का संस्थापक तो था गोविंदराज, फिर गोविंदराज का उत्तराधिकारी बना वल्हण। वल्हण को दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश ने हराया था और रणथम्भौर पर अधिकार किया इल्तुतमिश ने।
उसके बाद वलहन के बाद वीर नारायण का इल्तुतमिश की सेना से संघर्ष हुआ। ये वीर नारायण ने रणथंभौर पर अधिकार करने का प्रयत्न किया और इसमें सफल भी रहा और विजयी भी रहा, लेकिन इल्तुतमिश ने षड्यंत्र से इसकी हत्या करवा दी। उसके बाद वीर नारायण के बाद वाग्भट शासक बना और जब इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई तब वाग्भट ने आक्रमण करके रणथंभौर पर पुनः अधिकार कर लिया। तो रणथंभौर में रणथंभौर में चौहानों का पुनः संस्थापक कौन बनेगा? वाग्भट बनेगा। वाग्भट के समय रजिया सुल्तान ने रणथंभौर पर घेरा लगाया, लेकिन तुर्क सेनापति मलिक कुतुबुद्दीन हसन सफल नहीं हो सका। वाग्भट के समय चौहान शासक वाग्भट के समय रजिया सुल्तान ने रणथंभौर पर घेरा लगाया, घेरा डाला उन्होंने, लेकिन तुर्क सेनापति मलिक कुतुबुद्दीन हसन सफल नहीं हो सका। चौहान शासक जयसिम्हा के समय बलबन ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। रणथंभौर के चौहान शासक जयसिम्हा के समय बलबन ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। अब आता है रणथंभौर का सबसे प्रतापी शासक हम्मीर देव चौहान। हम्मीर देव चौहान का शासनकाल क्या है? बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक ईस्वी। हम्मीर देव चौहान का शासनकाल है बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक ईस्वी। ये हम्मीर देव चौहान हट और शरण देने के लिए प्रसिद्ध था और इसकी उपनाम क्या है? हट और शरण देने के लिए प्रसिद्ध हम्मीर देव चौहान। हम्मीर देव चौहान की जानकारी के स्रोत कौन कौन से हैं? पहला है हम्मीर रासो, जिसके लेखक है जोधराज। तो इसका शॉर्ट ट्रिक क्या हो गया? राजो। रा रा से मतलब रासो और जो से मतलब जोधराज। तो हम्मीर रासो के लेखक हैं जोधराज। हम्मीर महाकाव्य, इसके लेखक है नयनचंद्र सूरी। इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होगी? मन, मैं से हो गया महाकाव्य और न से हो गया नयनचंद्र सूरी। फिर आता है हम्मीर हट, इसके लेखक कौन है? चंद्रशेखर। और इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है? हच। हच का मोबाइल रिचार्ज। हम्मीर हट है से हो गया हट और च से हो गया चंद्रशेखर। तो हम्मीर रासो के जोधराज, हम्मीर महाकाव्य के नयन चंद्र सूरी और हम्मीर हट के चंद्रशेखर। हम्मीर देव चौहान का दरबारी कवि कौन था? विजयादित्य था। हम्मीर देव चौहान का दरबारी कवि विजयादित्य था। हम्मीर ने सर्वप्रथम भीमरस के राजा अर्जुन को हराया था। रणथंभौर के हम्मीर देव चौहान ने सर्वप्रथम किसे हराया था? भीमरस के राजा अर्जुन को हराया। इसके बाद हम्मीर ने उज्जैन के राजा भोज को हराया था। राजा भोज वो परमार वंश का था, राजा भोज, उसे हम्मीर ने हराया था। हम्मीर ने मेवाड़ के शासक समर सिंह को भी हराया था। हम्मीर ने मेवाड़ के शासक समर सिंह को भी हराया था।
हम्मीर ने अपने जीवन में कुल सत्रह युद्ध लड़े थे, जिनमें सोलह में वह विजयी रहा तथा सत्रहवें युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी के साथ लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ। हम्मीर ने ऐसा शासक था जिसने अपने जीवन काल में टोटल सत्रह युद्ध लड़े, जिसमें से सोलह में वह विजयी रहा, लेकिन सत्रहवें युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी के साथ लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ। अब आते हैं हम्मीर और खिलजी शासक। हम्मीर और खिलजी शासक, तो पहला युद्ध हुआ था हम्मीर का जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध। जलालुद्दीन खिलजी ने पहले हम्मीर पर आक्रमण किया था। अभी आपने पद्मावत देखी, उसमें जलालुद्दीन था, तो सबसे पहले उसने हम्मीर पर आक्रमण किया। जाहिन युद्ध हुआ था बारह सौ इक्यानवे बारानवे में जाहिन दुर्ग रणथंभौर में। जाहिन दुर्ग किसके बीच हुआ? जाहिन दुर्ग कहाँ स्थित है? रणथंभौर में। और जाहिन का युद्ध किसके बीच हुआ था? जाहिन से जय और हम्मीर वर्सेस जलालुद्दीन खिलजी। हम्मीर का सेनापति था गुरदास सेनी, जो कि मारा गया। जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध युद्ध में हम्मीर का सेनापति था गुरदास सेनी, जो कि मारा गया, और जलालुद्दीन खिलजी का सेनापति था तुगलक खां। हम्मीर का सेनापति कौन था जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध? गुरदास सेनी, जो कि मारा गया, और जलालुद्दीन खिलजी का सेनापति था तुगलक खां। और जलालुद्दीन खिलजी के युद्ध में परिणाम क्या हुआ? हम्मीर की विजय हुई। जब जलालुद्दीन खिलजी हार गया हम्मीर से, तो उसने हारने के बाद क्या कहा कि रणथंभौर जैसे दस दुर्गों को भी मैं एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता। रणथंभौर जैसे दस दुर्गों को भी मैं एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता। ये किसका कथन है? जब जलालुद्दीन खिलजी हम्मीर के विरुद्ध हार गया तो उसने कहा कि मैं रणथंभौर जैसे दस दुर्गों को भी एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता। अब उसके बाद जब जलालुद्दीन खिलजी को मारने के बाद अलाउद्दीन खिलजी जब वहां का शासक बना दिल्ली का, तब इसका युद्ध हुआ तेरह सौ एक में हम्मीर से। तो हम्मीर वर्सेस अलाउद्दीन खिलजी का युद्ध कब हुआ? तेरह सौ एक में। ये Rajasthan का प्रथम शाखा कहलाता है तेरह सौ एक में रणथंभौर का शाखा। उसके बाद चित्तौड़ का हुआ था जो मेवाड़ का प्रथम शाखा कहलाता है। तो सबसे पहले शाखा कहाँ हुआ? रणथंभौर में हुआ, Rajasthan में तेरह सौ एक में। युद्ध का कारण क्या था? अलाउद्दीन खिलजी के विरुद्ध हम्मीर का युद्ध हुआ था, उस युद्ध का कारण क्या था कि हम्मीर द्वारा खिलजी के मंगोल विद्रोहियों मोहम्मद शाह और केहब्रू को शरण देना। हम्मीर द्वारा खिलजी के मंगोल विद्रोहियों मोहम्मद शाह और केहब्रू को शरण देना। हम्मीर हट ग्रंथ के अनुसार मोहम्मद शाह को सुल्तान की मराठा बेगम चिमना से प्रेम हो गया था और मोहम्मद शाह और बेगम दोनों खिलजी को मारना चाहते थे, इसलिए हम्मीर ने उन्हें शरण दी, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी नाराज हो गया।
हम्मीर के सेनापति कौन थे अलाउद्दीन खिलजी के खिलाफ? भीम सिंह और धर्म सिंह। भीम सिंह और धर्म सिंह। इसमें भीम सिंह मारा गया था। और अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति कौन थे? उलूग खां और नुसरत खां। इसमें अभी 2nd grade में जीके के दोनों शिफ्ट के पेपरों में क्वेश्चन आया था। उलूग खां को तो खिलजी ने रणथंभौर का सौंपा था प्रबंधन, और नुसरत खां जो था वो मारा गया था। ये दोनों क्वेश्चन आए हैं 2nd grade में अभी 26 अप्रैल और 1 मई में। तो उलूग खां को तो खिलजी ने रणथंभौर का प्रबंधन सौंपा और नुसरत खां जो मारा गया। इधर हम्मीर का सेनापति था अलाउद्दीन खिलजी के विरुद्ध भीम सिंह और धर्म सिंह, जो भीम सिंह मारा गया था। और जलालुद्दीन खिलजी के खिलाफ कौन था? हम्मीर का सेनापति गुरदास सैनी जो मारा गया, और जलालुद्दीन खिलजी का सेनापति था तुगलक खां। हम्मीर के अन्य सेनानायक कौन थे? रणमल और रतिपाल। ये दोनों खिलजी से जाकर मिल गए, रणमल और रतिपाल। परिणाम क्या हुआ? खिलजी की विजय हुई। हम्मीर महाकाव्य के अनुसार हम्मीर ने अपना सिर काटकर भगवान शंकर को अर्पित कर दिया और रानी रंगदेवी और पुत्री पदमला ने जल जौहर किया। इसे Rajasthan का प्रथम जल जौहर भी कहा जाता है। रणथंभौर दुर्ग में हुआ। ये याद रखिए आप कि Rajasthan का प्रथम जल जौहर कौन से दुर्ग में हुआ? रणथंभौर दुर्ग में। अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर दुर्ग उलूग खां को सौंपकर उसे वहां का प्रबंधक बनाया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर दुर्ग किसे सौंपा? उलूग खां को, जबकि मारा कौन गया था? नुसरत खां। खिलजी ने रणमल और रतिपाल को मृत्युदंड दिया। खिलजी ने कहा कि जब तुम तुम्हारे शासक के नहीं हो सकते तो मेरे क्या होंगे, इसलिए उसने रणमल और रतिपाल को मृत्युदंड दिया। इसी के साथ रणथंभौर की चौहान शाखा का अंत हो गया और चौहान शाखा समाप्त हो गई। अब हम्मीर की छतरी और न्याय की छतरी कहाँ पर बनी हुई है? रणथंभौर दुर्ग में, और ये 32 खंभों की छतरी है। हम्मीर की छतरी या न्याय की छतरी कहाँ पर है? रणथंभौर दुर्ग में 32 खंभों की छतरी है। हम्मीर के खिलाफ युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी का कवि अमीर खुसरो भी साथ था। जब रणथंभौर दुर्ग जीत लिया अलाउद्दीन खिलजी ने तो उसने एक कथन कहा। यह कथन आप याद रखिए कि आज कुफ्र का गढ़, कुफ्र का अर्थ होता है धर्म विरोध का गढ़, इस्लाम का घर हो गया। आज कुफ्र का गढ़, धर्म विरोध का गढ़, इस्लाम का घर हो गया। हम्मीर ने कोटियजन, कोटियजन का अर्थ होता है अश्वमेध जैसा यज्ञ। हम्मीर ने कोटियजन यज्ञ का आयोजन करवाया था, जिसका राजपुरोहित कौन था? विश्वरूप था। हम्मीर ने कोटियजन अर्थात अश्वमेध जैसा यज्ञ करवाया था, जिसका राजपुरोहित विश्वरूप था। पंद्रह सौ उनहत्तर में अकबर ने रणथंभौर को घेरा, परंतु मानसिंह के प्रयासों से सुरजन सिंह हाड़ा ने अकबर की अधीनता स्वीकार की। पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर का शासक था सुरजन सिंह हाड़ा।
अकबर रणथंभौर को प्राप्त करना चाहता था, लेकिन कछवा शासक मान सिंह के प्रयासों से सुरजन सिंह हाड़ा ने अकबर की अधीनता स्वीकार की। हमीर के लिए कहा जाता है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार, अर्थात हमीर हट पर शरण देने के लिए प्रसिद्ध था, इसलिए इसके लिए कहा जाता है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। ये हो गया आपका रणथंभौर के चौहान वंश और दिल्ली सुल्तानों के साथ उनके संबंध। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे जालोर वंश और दिल्ली सुल्तानों के साथ संबंध। पढ़ते रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।